हम अक्सर बरमूडा ट्रायंगल के विषय में सुनते हैं और नाम सुनकर हमें अचंभा लगता है कि आखिर ये क्या और इसका रहस्य क्या है। तो चलिए इस video के माध्यम से बताएंगे आपको बरमूडा ट्रायंगल की हिस्ट्री और उसकी mystery बेहद आसान और आम बोलचाल की भाषा में। तो चलिए video को शुरू करते हैं। अटलांटिक सागर में पाँच लाख स्क्वायर किलोमीटर का एक हिस्सा बरमूडा ट्रायंगल कहलाता है। इसे बरमूडा ट्रायंगल इसलिए कहते हैं क्योंकि इसका आकार ट्रायंगल की तरह है। हालांकि इस बात की कोई पुख्ता जानकारी नहीं है, लेकिन हैरत की बात यह है कि पिछले सौ सालों में इसमें पचहत्तर हवाई जहाज और सौ से ज़्यादा छोटे बड़े जहाज समा चुके हैं और एक हज़ार से ज़्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। यही कारण है कि यह एक mystery या रहस्य बना हुआ है। इसे डेविल या राक्षस ट्रायंगल के नाम से भी जाना जाता है। बरमूडा ट्रायंगल उत्तर अटलांटिक महासागर में स्थित ब्रिटेन का प्रवासी क्षेत्र है। यह संयुक्त राज्य अमेरिका के पूर्वी तट पर मियामी से महज सत्रह सौ सत्तर किलोमीटर और हैलीफैक्स नोवा स्कोटिया के दक्षिण में तेरह सौ पचास किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। कहा जाता है कि सबसे पहले इसकी खोज या यूं कहिए इसकी जानकारी क्रिस्टोफर कोलंबस ने दुनिया को दी थी। उन्होंने अपने लेखों के माध्यम से बताया था कि किस तरह की घटनाएं बरमूडा ट्रायंगल में होती हैं और यह एक रास्ता है जो एलियन के बेस तक जाता है। इस क्षेत्र में जहाज़ों के गायब होने के कारणों पर कई शोध और अध्ययन हुए हैं, लेकिन अभी तक स्पष्ट रूप से कुछ पता नहीं चल पाया है। हालांकि जहाज़ों के गायब होने को लेकर वैज्ञानिक मौसम को इसका जिम्मेदार बताते हैं। बरमूडा ट्रायंगल के आसपास के मौसम पर शोध कर वैज्ञानिकों ने यह पता लगाया कि इस ट्रायंगल के ऊपर खतरनाक हवाएं चलती हैं और इनकी रफ्तार एक सौ सत्तर मील प्रति घंटे रहती है। जब कोई जहाज इस हवा की चपेट में आता है तो अपना संतुलन खो बैठता है, जिसके कारण उनका एक्सीडेंट हो जाता है। वैज्ञानिकों का ये भी कहना है कि बरमूडा ट्रायंगल में बेहद भारी चीज़ों को अपनी ओर खींच लेने की ताकत बादलों की हेक्सागोनल शेप की वजह से आती है। यह बादल एयर बम बनाते हैं, यानी हवा में बम ब्लास्ट जैसी ताकत पैदा करते हैं। इसके साथ एक सौ सत्तर मील की रफ्तार वाली हवाएं चलती हैं और ये बादल और हवाएं आपस में मिलकर जब जहाज से टकराते हैं और उन्हें खींचकर समुद्र के तल में ले जाते हैं। मेट्रो की खबर के अनुसार ऑस्ट्रेलियाई वैज्ञानिक का मानना है कि बरमूडा ट्रायंगल में बड़ी संख्या में जहाज़ों और विमानों के गायब होने के पीछे मानवीय गलतियां और खराब मौसम से ज़्यादा कुछ नहीं।
वैज्ञानिक ने कहा कि बरमूडा ट्रायंगल भूमध्य रेखा के पास है और अमेरिका से इसकी दूरी बेहद कम है, इसीलिए यहाँ ट्रैफिक अधिक होता है। क्रुजेल निकिक ने कहा कि अमेरिकी तटरक्षक और लॉयड्स ऑफ लंदन के मुताबिक बरमूडा ट्रायंगल में लापता होने का आंकड़ा प्रतिशत के आधार पर दुनिया की किसी भी अन्य जगह के समान ही है। उन्होंने फ्लाइट 19 के पांच विमानों के लापता होने की भी वजह बताई, जिसके गायब होने के बाद से बरमूडा ट्रायंगल के रहस्य की शुरुआत हुई थी। उन्होंने कहा कि वास्तव में उस दिन 15 मीटर ऊंची लहरें उठ रही थीं, जिन्होंने विमानों पर गहरा प्रभाव डाला। उन्होंने कहा कि उस उड़ान में एकमात्र अनुभवी पायलट उनके लीडर लेफ्टिनेंट चार्ल्स टेलर थे, जिनकी मानवीय गलतियां इस हादसे का कारण बनी। उन्होंने कहा कि पेट्रोल के बहने से पहले की रेडियो ट्रांसक्रिप्ट ने स्पष्ट किया कि फ्लाइट 19 अपनी वास्तविक स्थिति से भटक गया था। गहरे पानी में जहाज़ों और विमानों के मलबे का मिलना मुश्किल होता है, इसीलिए लापता होने के बाद इसका कोई सबूत नहीं मिलता है। इसीलिए बरमूडा ट्रायंगल बहुत ही भयानक माना जाता है। तो दोस्तों, आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा? पसंद आए तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल factscreatorji को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबा दें।